नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। आज ठंड वाली गोली बनाएँगे, जिसे अदरक और कच्ची हल्दी से बनाएँगे, जो हमें कोल्ड एंड कफ से बचाता है। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने अदरक को अच्छी तरह से धोकर छील लिया है। आप इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। बड़े-बड़े टुकड़े में इसे कट कर लें, बिना पानी डाले इसे पीस लें। मिक्सी को ऑन ऑफ करके पीसें या फिर पल्स मोड में पीस लें। थोड़ा दरदरा ही पीसें। आप सिर्फ अदरक का भी बना सकते हैं। मैं इसमें कच्ची हल्दी भी डालूँगी। कच्ची हल्दी को अच्छी तरह से धो लें, उसे ग्रेट कर लें या फिर मिक्सी में टुकड़े कट करके पीस लें। इसे भूनने के लिए नॉन स्टिक पैन लें, उसमें डेढ़ से दो टेबल स्पून घी डालें। घी को मेल्ट कर लें। अब इसमें अदरक का पेस्ट डाल दें। आधे मिनट के लिए इसे भूनें। इस स्टेज में पिसी हुई हल्दी डाल दें। लो फ्लेम पर दोनों को भूनें चार से पाँच मिनट के लिए। जब थोड़ा भून जाए तो इसमें स्वादानुसार गुड़ डाल दें। जब हम गुड़ डालते हैं तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। इसके लिए गुड़ को छोटे-छोटे टुकड़े में करके डालें। हीट से मेल्ट हो जाएगा। गुड़ की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लें। अच्छी तरह से इसे मिला करके अदरक और कच्ची हल्दी को भूनें। इसे लगातार चलाते रहें। आधा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर इसमें डाल दें। अच्छी तरह से इसे मिला लें। जब ये भून जाता है तो पेंदी छोड़ देता है। इसमें दो मुलेठी इसे कट करके डालें और एक टेबल स्पून सौंफ, तीन चार पीपल, आप अजवाइन भी डाल सकते हैं। और चटपटा करने के लिए इसमें भुना जीरा पाउडर, अमचूर और काला नमक डाल सकते हैं। यदि आपको तीखा पसंद हो तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। इन मसाले को अच्छी तरह से मिला लें, थोड़ा सा पाट लें, ठंडा करें, गोली बना करके चेक कर लें। गोली बन रहा है, इसे किसी प्लेट में निकाल लें, थोड़ा ठंडा कर लें। छोटी-छोटी गोलियाँ इसकी बना लें, कुछ इस तरह से। ऐसे ही सारे बना लें। कुछ बड़े टुकड़े अदरक और कच्ची हल्दी के हैं, आप इसे दोबारा पीस करके भी बना सकते हैं। इसका लड्डू बना लें, बहुत ही टेस्टी लगता है बड़े-बड़े टुकड़े का। अब इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। जब कोल्ड एंड कफ हो, एक गोली लें, और पानी उसके बाद ना पिएँ। दस मिनट तक के लिए पानी ना पिएँ। सर्दी जुकाम में बहुत ही राहत करता है। आप भी एक बार बना लें। एयर टाइट कंटेनर में इसे रख लें। साल भर इसे खाया जा सकता है यदि आप फ्रिज में रखते हैं तो। तो ये था अदरक और कच्ची हल्दी की गोली बनाने का आसान तरीका। आप इसे बनाएँ और अपना अनुभव Reena's Food Corner में कमेंट करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and thanks for watching.